Hello friend, welcome to stock market Yaari. दोस्तों, कल है 22 अगस्त 2024। कल के दिन मार्केट किस तरीके से रहने वाला है, nifty bank nifty की ओपनिंग गैप अप होगी या गैप डाउन होगी, कल nifty की वीकली एक्सपायरी है उसको देखते हुए कल हमें nifty में कॉल पुट, कॉल बाय करना है या पुट बाय करना है, अगर हमें कॉल बाय किया तो कैसे ट्रेड करना है, पुट बाय किया तो किस तरीके से ट्रेड करना है, या मार्केट का ट्रेंड किस तरीके से रहने वाला है, ये हम इस वीडियो में एक सिंपल तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स भी कीजिए। जिस तरीके से आप यहाँ देख रही है कि कल के वीडियो में मैंने हमें कहा था कि आज मार्केट एक गैप अप ओपन होगा, फिर उसके बाद मार्केट में हमें थोड़े से शॉर्ट फॉलिंग देखने को मिलेगी और फिर मार्केट हमें निचले स्तर से सपोर्ट लेते हुए वापस ऊपर जाते हुए दिखेगा। उसी तरीके से आज ट्रेडिंग सेशन रहा है कुछ हद तक। देखिए, जैसे ही मार्केट आज ओपन हुआ, फिर मार्केट ने एक थोड़ा सा डाउन साइड दिया, फिर डाउन साइड देते हुए मार्केट आज एक कंसोलेशन जोन पे रहने की कोशिश कर रहा था। ना हमें कुछ बड़े संकेत मिल रहे थे, ना कुछ बड़ी गिरावट के संकेत मिल रहे थे। जिस तरीके से bank nifty गिर रहा था, मगर nifty में हमें अच्छी स्ट्रांग पोजीशन देखते हुए nifty एक वन साइड हमें रैली देखने को मिल रही थी। फिर भी जो भी nifty भी आज एक साइडवेज रहने के कारण दोनों साइड के जो प्रीमियम थे वो घटने शुरू हो गए थे, यानी कि कॉल साइड के भी प्रीमियम घटने शुरू हो गए थे और पुट साइड के प्रीमियम भी घटने शुरू होते हैं। लेकिन दिन खत्म होते हुए फाइनली मार्केट क्लोजिंग के एक एक घंटे पहले मार्केट ने एक शार्प रिकवरी और nifty हमें एक ग्रीन शेड में क्लोज होते हुए दिखा, जो कि आपको यहाँ पर दिख रहा है कि nifty 24,781 पर आज की क्लोजिंग हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। अभी ऐसे पॉजिटिव और ट्रेंड से भरे हमें कल के लिए मार्केट में किस तरीके से मूवमेंट देखना है और किस तरीके से ट्रेड करना है, ये सबसे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, मार्केट अभी फिलहाल एक साइडवेज में रह चुका है। कल भी हमें nifty में कुछ ज्यादा कुछ मिलने वाला नहीं है। जो भी जीरो टू हीरो ट्रेड करते हैं उनके लिए यही एक अलर्ट है कि कल भी मार्केट वन साइड या साइडवेज रहने वाला है ना। आप nifty में ज्यादातर एक 40-50 पॉइंट ऊपरी स्तर पर मूवमेंट और 40-50 पॉइंट की नीचे की साइड पे मूवमेंट, यही हमें देखने को मिलेगा। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि nifty में वन साइड 200 पॉइंट की गिरावट होगी या वन साइड 200 ऊपर की होगी, ये होगी, मगर ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। फिर भी देखते हैं कि आज ग्लोबल मार्केट भी यहाँ पर देख सकते हैं कि एक फ्लैट है। ग्लोबल मार्केट में भी हमें कुछ ज्यादा कुछ आ, आ, इतनी तेजी यहाँ पर शो नहीं हो रही है।
तो अब हम चलते हैं सीधे ऑप्शन चेन पर, वहां पर हम देखते हैं कि nifty के लिए अहम सपोर्ट और bank nifty के लिए अहम सपोर्ट क्या हो गए, रेजिस्टेंस क्या हो गए, और अंत में हम देखेंगे कि nifty के लिए कल के लिए ट्रेडिंग किस तरीके से होनी चाहिए, ये हम सबसे पहले समझते हैं। तो पहले हम चलते हैं ऑप्शन चेन पर, वहां पर डेटा एनालाइज करेंगे, फिर कल हमें कॉल बाय करना है या पुट बाय करना है ये हम समझने की कोशिश करते हैं। अभी हम ऑप्शन चेन पे आ चुके हैं जो कि एनएसई की ऑफिशियल साइट है, वहां पर हम ये ऑप्शन डेटा देख रहे हैं। देखो यहाँ पर अगर देखें तो 24,800 पर जो कॉल राइटर की ओपन पोजीशन है वो है दो लाख अठहत्तर हजार तीन सौ पैंसठ। यहाँ पर सीई की ओपन पोजीशन है कॉल राइटर की, ठीक है। तो इसी के कारण ये हमें कल के लिए एक रेजिस्टेंस लेवल रहेगा और उसके बाद ये दो लाख अड़तीस हजार का जो है ये भी हमें कल रेजिस्टेंस के तौर पर देखते हुए दिखेगा। चौबीस हजार नौ सौ भी हमें एक रेजिस्टेंस रहेगा। सबसे पहला रेजिस्टेंस चौबीस हजार आठ सौ और दूसरा रेजिस्टेंस रहेगा चौबीस हजार नौ सौ। अगर ये क्रॉस करके ऊपर जाता है तो हमें रैली देखने को मिल सकती है। उसी के विपरीत अगर हम देखें तो सपोर्ट जो रहने वाला है वो है चौबीस हजार सात सौ का, चौबीस हजार सात सौ पे जो सपोर्ट है वो है तीन लाख, यहाँ पर देख सकते हैं आप तीन लाख छह हजार पाँच सौ अड़तीस यहाँ पर पुट राइटर की ओपन पोजीशन है, जहां पर आप देख सकते हैं कि हेवी पुट राइटर खड़े हैं चौबीस हजार सात सौ, यानी कि चौबीस हजार सात सौ ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा और चौबीस हजार आठ सौ और नौ सौ ये इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा। अगर मार्केट का ट्रेंड समझना हो तो ओवरऑल हम देखते हैं कि कुल अगर देखें तो कल के एक्सपायरी के लिए आ, मार्केट में जो ओपन पोजीशन खड़े है वो है देखो उनतालीस लाख सैंतीस हजार चार यहाँ पर टोटल कॉल राइटर है जिन्होंने कॉल सेल करके रखी है। और दूसरा यहाँ पर देखिए तिरालीस लाख पैंसठ हजार, तिरालीस लाख पैंसठ हजार पाँच सौ एक यहाँ पर पुट राइटर की ओपन पोजीशन है। तो इसी से एक ही है कि कल भी मार्केट में हमें एक अप ट्रेंड रहने की ज्यादातर उम्मीद है। अगर मार्केट कल गैप डाउन खुलता है तो हमें एक सपोर्ट लेवल पर बाइंग करके आप छोटे-छोटे प्रॉफिट बुक यहाँ पर कर सकते हैं।
दूसरा हम देखते हैं bank nifty की ओर चलते हैं। bank nifty की तो आज वीकली एक्सपायरी खत्म हो चुकी है और नेक्स्ट एक्सपायरी अगर देखें तो वो अब यहाँ पर देखते हैं कि वो भी मंथली एक्सपायरी होने जा रही है 28 अगस्त की। देखो bank nifty के लिए तो आज जो दबाव था आ, सेलिंग का, तो वो तो आ, मार्केट खत्म होते होते थोड़ा सा हमें संभलते हुए दिखा है। फिर भी bank nifty के लिए इम्पोर्टेंट जो रेजिस्टेंस रहेगा वो रहेगा इक्यावन हजार, इक्यावन हजार पर एक लाख पंद्रह हजार पाँच सौ बत्तीस यहाँ पर पुट राइट कॉल राइटर की ओपन पोजीशन है। ये देखो यहाँ पर ये होगा, आ, ये रहेगा रेजिस्टेंस, ये हुआ रेजिस्टेंस। उसके बाद अगर देखें तो पन्नास हजार पचास, पन्नास हजार पाँच सौ पर एक लाख एक लाख पाँच हजार छह सौ सात यहाँ पर पुट राइटर की ओपन पोजीशन है। ये अगर देखें तो पचास हजार पाँच सौ यानी कि पचास हजार पाँच सौ ये सपोर्ट और इक्यावन हजार ये होगा रेजिस्टेंस। तो अभी हम देखते हैं कि कल के लिए आ, किस तरीके से हम ट्रेड कर सकते हैं और कैसे मुनाफा हम कर सकते हैं। तो अभी हमें देखना है कि कल के लिए किस तरीके से हमें ट्रेडिंग के लिए अपॉर्चुनिटी मिलती है, वो हम सबसे पहले समझते हैं। देखिए nifty की क्लोजिंग है चौबीस हजार सात सौ अस्सी। यदि कल nifty एक फ्लैट ओपनिंग हमें देखने को मिलती है या गैप डाउन ओपनिंग मिलती है तो फ्लैट ओपनिंग के बाद nifty थोड़ा सा फिसलेगा, जो यहाँ पर हम देखेंगे डाउन साइड आता है। तो यहाँ से अगर डाउन साइड जाते वक्त वापस ये रिकवरी होके आज की क्लोजिंग को ब्रेक करता है तो हमें सीई बाय करना है। अगर मार्केट।